सलाम आलेखों, वेलकम तो अन्माइन क्लास, एर्टिग्रामर स्कूल, अज हमारी क्लास पूर्पोर की दूसरी क्लास है, इसकी क्लास पूर्पोर ने चैटर नबर वाल को ले राओ किया था, इसमें मिदे बॉर्ट मेंने, वर्ट यह सब से करें जिए, आज हम दूसरी ते करे कि यह आज हम SHORT और रोफोर करें अपर दोगो को कि को दोगों का है वोगों कहा है, गोख प्योंसराइक करें है ट्रोली अलेखूर है गोरी टार दार्गराम औपाई, इसक्षबिस प्यत्याइम आहरेउट की, त्योकै आपन पेसpit को पेस्ट नबर 6 पे दी गहीं है ए John Do page number 9, question number 4 in copy और आप लोगोंने page number 9 का सवाल अबर 4 करना है copy में टीक, नहां तर आपनों को clear हो गिया उसके बार आपनों के classwork पर आते हैं Classwork आप लोग का अच्छा है यह है कि आपनों की shortcut आप सुष करने में जिसका पहला सवाल, question number A आपनों बुक से दिखें का मैं आपनों को इस फट्पटे सुना देती हूँ What is the fuel of human being? Human being की fuel क्या होती है? आपनों की पास है Food is the fuel of the body Food जो है, खाना जो है वो fuel है आपकी body का ठीक, clear होगी पाट perfect question का B आपनों का आपनों alpha fats से दिखें का आपनों की पूपमे भी समाल आपनों 1 में दिखावा alpha fats day, okay आपनों पी दिखें का पूपमे आपके पास है What is the name of the tiny part that make up the human body? Okay इसका answer आपनों की पास है tiny parts that make up the human body are called cells चोट इचे पार्ट जो होती है human body में गुग cells पेलाते है वहां तर क्लेयर होगी पास जो लोग उने फॉर्शनलों दते हैं एं फॉर्शनलों पी बढ़ाएं वहां तर कॉपी राइट है इसके पास QC पे आजाएं QC आप लोग के पास है How many bones make up the human skeleton? कितनी bones होती है कितनी हड्डियां होती है आपके जिसमें जो skeleton को मकमल करती है 206 bones make up the human skeleton 206 हड्डियां होती है आप लोगों की बॉड़ी में इस बात को अपे जिसमें रुषा लिएगा कि 206 bones आप लोगों की बॉड़ी में होती है ठीक यहां तक समझ में आगया QC पे आपके पास QC पे आपके पास किया हुआ है How many muscles are there in the body? QC पे आपके आपके पास किया हुआ है How many muscles are there in the body? Answer आप लोगों की दिया है There are more than 600 muscles in the body आप लोगों की बॉड़ी में 600 muscles होते है ठीक उसके पास QC पे यह आप लोगों तो दिया हुआ है What is the work of the heart? आप लोगों की दिन का क्या काम होता है The heart pumps blood to all the different parts of the body ठीक इहां तर आप लोगों clear हो गिया Question number A, person number B, C, D and E यह चार यह पास आप लोगों के short question answers से homework clear कर दिया आप लोगों आप लोग question answers प्रे Long question answer question number F है ठी? आप लोगों के पास Long question answer question number F है और से देखिये आप What does the digestion mean? Digestion का क्या मचलब है? यह क्या process है ठी? The process of breaking down of food into tiny pieces so that the body can use it is called digestion जो आप लोगों खाते हैं वो छोटी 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 पार्ट में नूट चलता है तिक जिसके जरी हो आप लोगों के बाडी में digest होता है यह कौन सा process कराता है? Digestion system कराता है यह process यह answer था Question number F का सवार बिल्कुल clear लिखियेगा Pencil sharp रखियेगा Writing बिल्कुल clear आई जो diagram दे रही हो आप लोगों को बिल्कुल clear बनी होनी चाहिए इस पर color लाजमी करियेगा इसके बाद question number G What type of cells are found in the brain? कौन सब्सक्राइब की cells होते हैं जो के आपके brain होते है The brain is made up of millions of cells called nerve cells brain जो होते हैं उसके अंदर millions of cells होते हैं जिसको nurse turn करते हैं जो कि आप लोगों की body parts को Massage provide करना होता है अब जैसा आप लोग हाद को move कर रहे हैं मैने stick यहां रखी कैसे रखी? Massage दिया दार है आप लोगों की body parts को जिसके जलिये brain जो है आप लोगों को काम करता है within a second, second भी बहुत जादा होता है mini second जिसके जलिये आप लोगों की काम हुजा रखी तो यह साब लोगों क्या चलाते हैं nerve cells चलाते हैं आज हम लोगों ने short question answers करें long question answers करें hope up में आप लोगों को बताते हैं diagram बनाती है और आप लोगों ने pain number 9 करना है class number 4 करना है ठीक, आज हमारा chapter number 1 हम लोगों का complete हो गया है objective section जैसे हम लोग फर्दफा करते हैं class 4 में objective section हम लोग end में करेंगे part बना के लिए लिए अलग से सब्जेक्टिव सीथे करेंगे ठीक, यहां तक यह रोगी बात class 4 की second class में हमारे आज साइस की इंशाला अबली class में मिलेगे अज्या हवेश